हम भी उठ जाते हैं मोर्निंग में जब सभी अपने मिठे खाबों में सपनों में सोय रहते हैं सेविंग भी कर लेते हैं ठंडे पानी से पीना गाल का परवा किये हुए रगरते रहते हैं जिलेट से मा आज कल हम वहार रहते हैं जहां कोई नहीं रहता कभी माइनस बिस डिग्री में तो कभी जंगल में कभी चाइना के आसपास तो कभी पाकिस्तान के आसपास mentally, exile और physically दोनों फे साला कितनी खुशी होते हैं जब दस दिन के चुटी पे घर आते हैं कभी बुगा के घर तो कभी मौसी के घर कभी इधर तो कभी उधर कभी खुद को समय दे नहीं पाते मिलते ही रहते हैं जिंदगी पर लोगों से लोगों से मिलने के चकर में कभी खुद से मिली नहीं पाते हम फौज में काम करते करते हम इतने सिंसियर हो जाते हैं कि पॉब्लिक ठगना स्टार्ट कर देती है दस का समान 20 रुपए में बेशते हैं दुकान वाले कंपट्टी के पास छेहर बाल देखे नहीं कि समान का रेट बढ़ जाता है क्योंकि वे जानते हैं कि ये फौजी लोग हैं बारगेनिंग करना नहीं जानते हैं और सच कहा है को हमने कभी मोल बाउ करना सिखा ही नहीं बस हर सिचूइशन में एड़जस्ट कर लाते हैं जो दोस्त हमें दोस्त समझते थे आजकल वो हमें कैंटीन समझने लगें लेकर कार्ड और दारू से ज़्यादा हमें किसी ने समझा ही नहीं एक तो कभी किसी का फोन नहीं आता है औ किसी को फेरल लबली चाहिए तो पिसी को हरलिक्स, तो किसी को अमरीकन ट्वस्त का बैग और किसी को सपूर्ट शूज पहले पूछते थे, कब आ रहे हो, होली में आ रहे हो, अच्छा होली में आ रहे हो तो एक मेरे लिए आरेस लेते आना वैसे भी बिहार में दारू बंध है और कैंटीन के दारू में बहुत मशा है, चार दिन तक सोते ही रहते हैं अभी घर पे चार दिन ठीक से पहुंचे हुए होता नहीं है कि जनता सवाल पुछना शुरू कर देती है कब जाना है कब की ट्रेन है भाई कब जा रहे हो इतना सवाल इतना सवाल तो सलाख खुझ से हमने कभी पूछा ही नहीं जितना बगल वाले पूछते हैं एक तो कमूर में ही आ जाते हैं डिफेंस लाइन में और कड़ जाते हैं सोशल लाइब से कभी किसी के शादी में नहीं जा पाते हैं कभी किसी के फॉंक्शन में नहीं जा पाते हैं शिकायत हैं सबको रहती हैं कि हम नहीं आते हैं। पर क्या करें। अपने प्रशनल लाइफ को सोशल लाइफ से कनेक्ट ही नहीं कर पाते हैं। चुकि फॉजियों का कोई सोशल लाइफ ही नहीं होता। अरे कंफर्म टिकट की तो दूर की बात है सरा तीन मेने पहले छुटी तो कंफर्म है और हाँ ये सब हम कुछ बोल भी नहीं सकते क्योंकि फौजियों के लिए छुटी एक प्रिविलेज है मौली का अधिकार नहीं जितना हमने सम्मिधान को समझा है न समय न ने हमें सम्मझा ही निए हमारे अधिकारों में टर्म एन कंडिशन अपलाइट कर देया गे अंधर सेना में पॉल्टिक्स नहीं है इसकर का आक सारा कॉलिक्स सेना पहुए है क्योंकि घरगर में होली क्सिजा दाप फॉल्टिक्स चलता है अब क्या फिर्ख पढ़ता है। वाईसाब को कि बगल में चार गूंटे से कौन साफ, जब कंफर्म सेट नहीं मिलता ना साथ, तो बात्रों के बगल में कहीं भी सो जाते हैं। कहीं भी मतलब कहीं हैं। ऐसा तो हमने कई बार अपने कंफर्म सेट पे लोगों को जगा दी है अपने साइड लोगर को मेडिल अपरफेक्शन दीखिए कई बार तो हम खड़े भी हो जाते हैं मगद दिमाग नहीं लगाते हैं ज़स बात को समझते हैं आपको क्या पता है कि सुबद 10 बजे जब बीना लंच कर आए शाम 4 बजे पुरानी दिल्ली से तिन सुखिया जाने का ओरडर आता है तो ये भी नहीं पता होता है कि ट्रेन है या नहीं है तो समय है या नहीं बस हाथ में वरंड का एक हर्रापन्ना होता है जिसमें फ्राप और टु लिखा होता है ये नहीं लिखा होता है कि किस टैन से जाना है और यह रहा आपको कंफिर्म से एकनमर बस चल देते हैं जयहन बोल के हम आप साथ का सीख बिल मांगते हैं थोड़ी सी कोपेरेशन मांगते हैं थोड़ी सी उमीद मांगते हैं बस थोड़ी सी दिल में जगा मांगते हैं फोजी समझकर क्योंकि फोजियों के लिए तो सारा मुल्क अपना है यह थोड़ी सी सिंपैथी न किसी एलोपैथी से जादा काम करती है साथ इसलिए अपनों से गुजारिश है कि अपनों के लिए अ जाए हिन जाए भार्ण Her bro will take a long sleep after sunset Tell my nation not to cry Because I'm a soldier